नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। चुनाव हो और Bihar में बाहुबलियों की चर्चा न हो, ऐसा भला हुआ है क्या? तो ऐसे में अगर हम आपको यह बताएं कि Bihar का पहला बाहुबली कौन था, तो यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। और इस बड़े सवाल के पीछे का एक जवाब यह भी है कि Bihar का पहला बाहुबली तो वह हुआ जिसने Bihar ही नहीं देश में पहली बार बूथ कैप्चरिंग की घटना को अंजाम दिया। जी हाँ, जब आप Bihar की बात करेंगे, Bihar में चुनावों की बात करेंगे, बाहुबली की बात करेंगे, तो आपको यह जानकर भी हैरानी होगी कि देश में बूथ लूट की पहली घटना भी Bihar में ही हुई थी, और वह भी तब जब देश में दूसरी बार चुनाव हो रहे थे, यानी कि वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन का चुनाव था। और उस चुनाव में Bihar इसलिए सुर्खियों में आया, Bihar की इसलिए बदनामी हुई क्योंकि Bihar में बूथ कैप्चरिंग, बूथ लूट की घटना को अंजाम दिया गया था। और यह देश में पहली ऐसी घटना थी जब किसी सियासतदान ने चुनाव जीतने के लिए बाहुबल का सहारा लिया और पूरी के पूरे बूथ को ही लूट लिया। दरअसल चुनाव जीतने के लिए इस अलोकतांत्रिक प्रक्रिया को अपनाने का आरोप जिन पर लगा था, उनका नाम कांग्रेस पार्टी के नेता से जुड़ा था और जगह Bihar का बेगूसराय था। और Bihar का बेगूसराय उन दिनों पुराने मुंगेर के इलाके में आता था। तो हम आज आपको बता रहे हैं वही पुराने मुंगेर यानी कि मौजूदा बेगूसराय के रचियाही गांव का वह किस्सा जब उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार बूथ लूट की घटना हुई और बूथ लूट की घटना को अंजाम दिया Bihar के सबसे पहले बाहुबली कहे जाने वाले कामदेव सिंह ने। जी हाँ, कामदेव सिंह, जिनकी तूती Bihar ही नहीं बल्कि उत्तर और दक्षिण Bihar के तमाम इलाकों से लेकर के नेपाल और बंगाल के भी बड़े इलाकों और साथ ही साथ असम के भी कई हिस्सों तक कामदेव सिंह के नाम का खौफ था। उन्हीं कामदेव सिंह के ऊपर तब आरोप लगा कि उन्होंने बूथ कैप्चरिंग की घटना को अंजाम दिया और बेगूसराय के रचियाही में बूथ लूट की यह घटना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, जब कांग्रेस नेता सरयू प्रसाद सिंह के लिए कामदेव सिंह पर आरोप लगा कि उन्होंने बूथ लूट की घटना को अंजाम दिया। दरअसल हम आपको अगर बेगूसराय लेके चलें तो बेगूसराय में एक गांव है रामदीरी, और उसी रामदीरी गांव के रचियाही गांव के कछारी टोला में कांग्रेस के सरयू प्रसाद सिंह के लिए बूथ कैप्चरिंग की पहली घटना को अंजाम देने का आरोप वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन के चुनाव में कामदेव सिंह पर लगा था। दरअसल ये देश में के इतिहास में पहली घटना थी जब खुलेआम बूथ लूट ने राष्ट्रीय सुर्खियां बनाई और उस दौरान सरयू प्रसाद सिंह के मुकाबले में कम्युनिस्ट नेता चंद्रशेखर सिंह उनके प्रतिद्वंदी थे। दरअसल इसके पहले जो उन्नीस सौ बावन का चुनाव हुआ था, उस चुनाव में भी सरयू प्रसाद सिंह और चंद्रशेखर दोनों आमने सामने थे। हालांकि जीत सरयू प्रसाद सिंह की हुई, लेकिन उस चुनाव में कहा गया कि जो चंद्रशेखर थे उन्होंने इन्हें कड़ी चुनौती दी।
ऐसे में रचियाही का वह जो बूथ था, वह बूथ आसपास के तीन बड़े गांवों का एकल बूथ था। यानी कि जो आसपास के तीन बड़े गांव थे, वहां की जो सैकड़ों की आबादी थी, यानी जो मतदाता थे, उन तमाम मतदाताओं के लिए एकमात्र बूथ रचियाही के कछारी टोला में हुआ करता था और उसी बूथ पर तब आसपास के तमाम गांवों के लोग आकर के बूथ डालते थे। ऐसे में वहां पर यह भी बातें सामने आई थी कि तब कहा गया कि जो सरयू प्रसाद सिंह थे, उन्हें इस बात का डर था कि रचियाही के इस बूथ पर जो वहां के लोग हैं वह उनके खिलाफ वोट डालेंगे, यानी कि वोट तब उनके डाल पीछे में डाले जाएगा जो कि उनके प्रतिद्वंदी हैं, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी के चंद्रशेखर। तो इसी में अगर वहां पर वोट सरयू प्रसाद सिंह के अगेंस्ट जाता तो इससे चंद्रशेखर चुनाव जीत सकते थे। तो ऐसे में सरयू प्रसाद के बारे में कहा गया कि उन्होंने तब एक बड़ी घटना को अंजाम देने की रणनीति तैयार की और इस रणनीति में उनके मददगार बने कामदेव सिंह, यानी कि Bihar के पहले बाहुबली। दरअसल अगर आप कामदेव सिंह की बात करेंगे तो कामदेव सिंह Bihar के अपराध के इतिहास में एक ऐसे नाम रहे जो कि मूल रूप से तो बेगूसराय के थे, लेकिन उस दौर में चाहे उत्तर Bihar का इलाका हो, चाहे दक्षिण Bihar का इलाका हो या फिर नेपाल तक के इलाके हों, तमाम जगहों से चाहे अपराध की कोई घटना हो, बड़ी-बड़ी तस्करी की घटनाएं हो या अन्य प्रकार के आपराधिक की जो घटनाएं होती हैं, वो सब तमाम चीज़ों में कामदेव सिंह और उनके लोगों का नाम आता था और वही कामदेव सिंह उस पूरे इलाके में अपनी तूती बोलने के लिए जाने जाते थे। तो ऐसे में कहा गया कि सरयू प्रसाद सिंह ने जो सेटिंग की उसमें कामदेव सिंह का उन्होंने इस्तेमाल किया और कामदेव सिंह ने उनके लिए बूथ लूट की घटना को अंजाम दिया। यानी कि जब चुनाव हुए तो चुनाव के दिन रचियाही के उस बूथ पर जब तमाम मतदाता वोट डालने के लिए आ रहे थे तो उस दौरान उन्हें रास्ते में ही रोक लिया गया। कामदेव सिंह के लोगों ने बीच रास्ते में मतदाताओं को हथियार के बल पर, लाठी भाले के बल पर रोका और उन्हें बूथ पर जाने नहीं दिया। और बूथ पर जो भी वोट पड़े वह सब कामदेव सिंह की मर्जी से उनके द्वारा जिस उम्मीदवार का समर्थन किया जा रहा था उनके पक्ष में बढ़े। यानी कि आरोप लगा कि कामदेव सिंह ने बूथ लूट की घटना को अंजाम दिया और इससे बड़ा फायदा तत्कालीन कांग्रेस नेता सरयू प्रसाद सिंह को लगा और इससे बड़ा झटका कम्युनिस्ट पार्टी के नेता चंद्रशेखर को लगा। यानी कि सरयू प्रसाद सिंह की जीत तय करने में तब कामदेव सिंह ने रचियाही बूथ को लूट करके उस घटना को अंजाम दिया। और खुद इस बात को भारत निर्वाचन आयोग ने भी माना जब इस चुनाव के दौरान बाद में यह खबर राष्ट्रीय सुर्खियां बनी कि रचियाही बूथ पर लूट की घटना को अंजाम दिया गया, हथियार, लाठी, भाले, डंडे, इन तमाम चीज़ों से बूथ की लूट लूट की घटना हुई, जिसके मर्जी उसकी के मन में वोट डाला गया। तो इसके बाद ये बातें सामने आई तो भारत निर्वाचन आयोग ने भी तब माना कि जी हाँ, बूथ लूट की घटना हुई है। और बूथ लूट में की घटना के बदले उस वक्त जो शब्द का इस्तेमाल किया गया था वह शब्द था कि धांधली की कुछ शिकायतें आई हैं, यानी कि जिसे आम बोलचाल के तौर पर बूथ लूट कहा जा रहा था, उसे तब चुनाव आयोग ने धांधली शब्द कह करके उसका वहीं पे एक तरीके से कहें तो उसे समाप्त कर दिया। लेकिन बूथ लूट की इस घटना के बाद Bihar में ये कोई पहली घटना होकर के खत्म हो जाए ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ, बल्कि उन्नीस सौ सत्तावन में रचियाही में जो बूथ लूट की घटना हुई उसके बाद तो यह सिलसिला आगे के चुनाव में चुनाव दर चुनाव लगातार बना रहा। और तब के बाद वर्ष 1990 के दशक तक तो कई चुनाव, जो चाहे लोकसभा के हों चाहे विधानसभा के हों, उन तमाम चुनावों में Bihar में बूथ लूट की इतनी घटनाएं हुई कि उन लूट की घटनाओं में कई बार तो हत्या तक के वारदात हुए। और ये तमाम घटनाएं रक्त रंजित चुनाव का एक ऐसा काला अध्याय बना जो Bihar के लिए बदनामियां लेकर के आया। लेकिन इन बदनामियों की जो शुरुआत हुई वह शुरुआत उन्नीस सौ सत्तावन में ही हुई थी, जब Bihar के पहले बाहुबली कहे जाने वाले कामदेव सिंह ने इस बूथ लूट की घटना को अंजाम दिया। तो Bihar और चुनाव को लेकर के जो अलग-अलग किस्म के चुनावी इतिहास के किस्से हैं, हम आपको इन किस्सों से और भी रूबरू कराएंगे। बने रहे News4Nation के साथ।